हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हमारी पूरी टीम मिलकर आपको यानी कि हमारे प्यारे के ट्वेल्व के बच्चों को, जो बच्चे किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं, हम उनको प्रोवाइड कराते हैं 100% free of cost high quality educational videos, जिनकी मदद से हमारे प्यारे बच्चे सारे सब्जेक्ट्स की बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हैं। पूरा कोर्स, पूरा सिलेबस अपना हमसे पढ़ सकते हैं free of cost high quality educational videos के थ्रू। सारे वीडियोस क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज बेटा प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में अरेंज्ड हैं। ऐसे ही बेटा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी हमारी टीम काम कर रही है Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर, जहां पर क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व हिंदी मीडियम यानी कि UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड्स के प्यारे बच्चों के लिए हमारी हिंदी मीडियम टीम बढ़िया जबरदस्त काम कर रही है और बढ़िया क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करा रही है। तो जाओ जल्दी से हिंदी मीडियम वाले बच्चों उन चैनल्स को सब्सक्राइब करो और बढ़िया पढ़ाई करो। This side Zeeshan your maths mentor आप सभी का स्वागत करता हूं। देखो दोस्त, अगर आपको E-Notes डाउनलोड करना है, अगर आपको सब्जेक्ट वाइज नोट्स चाहिए तो वो भी हमारे पास अवेलेबल है Magnet Brains की वेबसाइट पर और एप्लीकेशन पर। तो नोट्स डाउनलोड करने के लिए वेबसाइट पर आप जा सकते हैं। हमारे पास क्लास सिक्स से class twelve all subjects Hindi medium and English medium के नोट्स परफेक्टली अवेलेबल है पीडीएफ फॉर्मेट में। ठीक है, आज इस सेशन में बेटा जीशान सर आपको समझाएंगे solution of system of linear equations using inverse of a matrix. Sir ये क्या बला है भैया, बताता हूं सुनो। हमने दो इक्वेशंस को सॉल्व करने का तरीका सीखा है, अभी आपको डिटेल बताऊंगा, ठीक है, अभी आपको डिटेल में बताया जाएगा। जैसे मान के चलो इस टॉपिक पे डायरेक्ट आ जाते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, मेरी बात सुनना, ध्यान से सुनना, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको एक इक्वेशन दी, लीनियर इक्वेशन की बात कर रहा हूं, two x plus three y is equal to seven, ठीक है, ये इक्वेशन दी। दूसरी इक्वेशन दी बेटा मैंने आपको five x, five x plus three y is equal to बेटा टेन। सपोज ये मैंने आपको इक्वेशन दी। अब मैंने कहा इसको सॉल्व करो, दो इक्वेशन है, सॉल्व करो। तो इन्हें सॉल्व करने का तरीका अपन को पता है, एलिमिनेशन मेथड है और सब्स्टिट्यूशन मेथड है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है, ये सारे क्लास टेंथ में सीखे हमने, सीखे ना, बिल्कुल सर। अच्छा, अगर मैं तुमसे फ्री हैंड दे दूं, बताओ कैसे सॉल्व करेंगे, तो क्या करोगे? तुम कहोगे यार एक काम करते हैं, क्या सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, माइनस का हो जाएगा, ये पॉजिटिव है माइनस का हो जाएगा, ये पॉजिटिव है माइनस का हो जाएगा, प्लस का थ्री वाई माइनस का थ्री वाई कट गया, minus five x plus two x, तो बेटा माइनस का थ्री एक्स आ जाएगा, Is equal to बेटा यहाँ माइनस का थ्री आ जाएगा, सेवन और माइनस टेन माइनस थ्री आ जाएगा, माइनस माइनस कट गया, three x is equal to three आ जाएगा sir, x is equal to three by three यानी वन। कितना आसान है सर, ये तो बहुत ईजी है, ये तो बहुत ईजी है सर। ऐसी y आ जाएगा, x की वैल्यू या तो इसमें रख दो या इसमें रख दो तो y आ जाएगा। कैसे, two x plus three y is equal to seven, है ना, ये अपने पास पहली इक्वेशन है। चलो इसमें x की वैल्यू यहाँ रख देते हैं, तो टू इंटू एक्स की वैल्यू बेटा वन है, plus three y is equal to seven. क्या आएगा बेटा, टू वन ज़ा two plus three y is equal to seven, बेटा टू वहां जाएगा माइनस हो जाएगा, three y is equal to seven minus two यानी five, y is equal to five by three, five by three. लो भैया y आ गया। अब ये कितना चुन्नू मुन्नू वाला क्वेश्चन था सर, ये तो हो गया, सुनते जाना जी सर। लेकिन मेरे प्यारे बच्चे, अगर मैं तुमसे कहूं, अगर मैं तुमसे कहूं, ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनोगे सीरियसली तुम्हें मजा आएगा, लेकिन तुम्हें सुनना पड़ेगा ध्यान से। अगर मैं तुमसे कहूं minus seven x plus two y is equal to minus five, ठीक है, एक इक्वेशन हो गई, हाँ sir, two x plus y is equal to six, दूसरी इक्वेशन हो गई, ठीक है sir, आ three x minus five y is equal to four. अब मैंने तीन इक्वेशन दे दी, अब सॉल्व करो। सर ये तो हमने सीखा ही नहीं है तीन इक्वेशंस को सॉल्व करना, हम कैसे एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। ओके, अब ये तीन इक्वेशन है, हाँ सर, लो और टफ कर देता हूं तुम्हारे लिए, और टफ कर देता हूं। क्या सर, अगर तीन इक्वेशंस हैं, सुनते जाना, तीन इक्वेशंस तीन वेरिएबल्स में दे दी जाए, चलो डायरेक्ट अपन टॉपिक पे आते हैं, ठीक है, टॉपिक पे आते हैं। अगर ये तीन इक्वेशंस दे दी जाए तब कैसे सॉल्व होगा नहीं पता। अब ये दो वेरिएबल्स में एक्स और वाई में, ध्यान से सुनना, यस सर। अब अपन चलते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि सर इक्वेशंस का जो सिस्टम होता है उस सिस्टम का सोल्यूशन हमें निकालना सीखना है, पर ना सब्स्टिट्यूशन मेथड से, ना एलिमिनेशन मेथड से, ना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से, हमें सीखना है inverse ऑफ अ matrix की मदद से। काहे से सीखना है sir? Inverse of a matrix की मदद से सीखना है। अभी मैंने जो आपको इक्वेशंस दिए थे बेटा, ध्यान से सुनो, जो इक्वेशंस दिए थे ये इक्वेशंस तीन दे दिए थे, तो देखते ही साथ आंखें फट गई कि सर ये कैसे होगा, हमने तो दो इक्वेशंस को सॉल्व करना सीखा है, और अगर तीन इक्वेशन को देख के तुम, तुम्हारी आंखें फट गई तो मैं बहुत डर लग गया। तो अगर मैं इसमें भाई साहब एक और वेरिएबल ऐड कर दूं, एक और वेरिएबल मान के चलो बेटा माइनस का टू जेड कर दूं, लो भैया यहां मैं प्लस का फोर जेड कर दूं, लो भाई साहब यहां माइनस का जेड कर दूं, अब बताओ कैसे आएगा। तो अब तो और टेंशन में पड़ जाओगे तुम, सर ये तो ये तो सीखा ही नहीं है सर हमने।
हमने तो सर दो वेरिएबल वाली इक्वेशंस, वो भी दो इक्वेशंस को सॉल्व करना सीखा है। दो वेरिएबल्स यानी x और y, बस दो वेरिएबल्स यानी x और y, x और y, और सिर्फ दो इक्वेशंस यानी वन एंड टू सर तब हम सॉल्व कर पाते हैं। यहां तो सर आपने, यहां तो आपने सर डबल धमाल कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि सर यहां पहली चीज तो आपने तीन इक्वेशंस ले ली, वन टू थ्री। पहली चीज तो सर आपने यहां तीन इक्वेशंस ले ली। दूसरी चीज ये है सर कि तीन इक्वेशंस तो ले ली, ले ली आपने, तीसरा वेरिएबल भी जोड़ दिया कि सर z भी ले लिया। भैया x और y तक तो ठीक था, अब आपने z भी ले लिया। अब इनको कैसे सॉल्व करेंगे ये हम सीखेंगे इस वीडियो सेशन में। ये हम सीखेंगे सर कहां, आज के सेशन में। क्लियर है? हाँ सर। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि जो तीन वेरिएबल में लीनियर इक्वेशन होती है वो कैसी दिखती है, सबसे पहले ये समझना, ठीक है। देखो दो वेरिएबल में जो लीनियर इक्वेशन होती वो ऐसी होती है, a x plus b y plus c is equal to zero, ठीक है, ये होती है। लेकिन अगर तीन वेरिएबल में बोली जाए तो ये होगी बेटा a x plus b y plus c z plus d is equal to zero, ठीक है। ये होती है क्या सर? ये होती है तीन वेरिएबल में लीनियर इक्वेशन। अब तीन वेरिएबल देखो, यहां तीन वेरिएबल कौन है? ये है वेरिएबल बेटा x, y और z, ये तीन वेरिएबल्स हैं, ठीक है। They are three variables, इनको बोला जाएगा तीन मेजर वेरिएबल्स। हमें ऐसे तीन इक्वेशंस दिए होंगे, देखो एक दो तीन, तीन इक्वेशंस दिए होंगे। अब क्या होता है ना, अब अगर मुझे यहां पर तीन इक्वेशंस बनाना है, मुझे तीन इक्वेशंस बनाना है, ध्यान से सुनना मैं फिर बोल रहा हूं। तो अपन ने क्या करा, यहां पर अपन ने लिख दिया a one x b one y c one z d one, clear है? हाँ सर। अब फिर से अपन ने वही लिखा a x plus b y plus c z plus d is equal to zero. फिर से अपन ने वही लिख दिया, तीसरी बार लिख दो a x plus b y plus c z plus d is equal to zero. अब इसमें क्या करा अपन ने, इस बार अपन ने वन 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 लिख दिया, दूसरी बार में a two b two c two d two, तीसरी बार में a three b three c three और डी थ्री। ये हो गए तीनों इक्वेशन सर, ठीक है। अब इस चैप्टर में अपने साथ होगा क्या, इस चैप्टर में ध्यान देना, इस चैप्टर में मेजॉरिटी चीजें, ध्यान से सुन लो मैं फिर बोल रहा हूं, मेजॉरिटी चीजों में अपन को एक काम करना पड़ेगा। क्या, बच्चों हमें ये d यहां ना लेकर यहां ले जाना पड़ेगा, ये d यहां ले जाना पड़ेगा, हमें यहां ले जाना पड़ेगा। आप देख रहे हो ना, देखो a one x, a one x, b one y, b one y, c one z, c one z equal to d one. इधर डी वन नहीं है, एल एच एस में नहीं है, उधर है, चल जाएगा, टेंशन नहीं लो, आराम से देख लो, नॉर्मल सी चीज है, कोई बड़ी चीज नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म ये होता है, डी वन इधर होता है, एल एच एस में होता है, उधर नहीं होता। स्टैंडर्ड फॉर्म ये होता। लेकिन जब आपको तीन इक्वेशंस ऐसी दी होंगी, जैसे ये दी अपन को तीन इक्वेशंस ये दी हैं, है ना, इस फॉर्मेट में, तब जाके आपको डी वन उधर लेना पड़ेगा। आपको जो डी वन है ना वो उधर लेना पड़ेगा, जो डी टू है ना वो उधर लेना पड़ेगा। डी क्या होता है इधर? डी होते हैं कांस्टेंट नंबर्स जिनके साथ कोई वेरिएबल्स मल्टीप्लाई में हो ही नहीं। जैसे मैं अगर तुमसे कहूं कि बेटा यहां डी बताओ क्या है, तो देखो डी ये है बेटा, यहां ये है, इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है। डी ये है बेटा, इसके साथ ये कोई वेरिएबल नहीं है। डी ये है बेटा, इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो ये डी होते हैं। ये हो जाएगा a one x, b one y, c one z, a two x, b two y, b two y one हो जाएगा, b two y, c two z, a three x, b three y, और ये माइनस का वन जेड है, माइनस का वन जेड मतलब सी थ्री जेड। समझ गए? हाँ सर। तो सर सबसे पहले हमें एक्सट्रैक्शन सीखना है यहां से, है ना, हमें सबसे पहले एक्सट्रैक्शन सीखना है। क्या सीखना है बेटा? हमें सबसे पहले एक्सट्रैक्शन सीखना है। तो हम इनसे एक्सट्रैक्ट करना सीखते हैं। क्या एक्सट्रैक्ट करना है बताता हूं, सुनो। सबसे पहले हम ए वन, पहले क्योंकि आपको ये सिखाना है ना कि कैसे आप सीखोगे, कैसे आप करोगे, ठीक है, ये सीख लेते हैं। तो a one x, a one हो जाएगा बेटा अपना माइनस सेवन एक्स के साथ जो है, ठीक है, ए टू हो जाएगा बेटा टू, ठीक है, ए थ्री हो जाएगा बेटा थ्री, ठीक है, डन, यस सर। चलो अब बात कर लेते हैं b one, b two, b three, b one, b two और लास्ट बी थ्री, तीसरा बी थ्री, ठीक है सर, डन। तो बेटा y के साथ जो होता है ना वो b होता है, ये बी वन है, ये बी टू है और माइनस का फाइव बी थ्री है, ठीक है, y के साथ वाला तो टू है, ठीक है सर, वन है, ठीक है सर, और ये माइनस का फाइव बी थ्री हो गया, ठीक है। Then we will jump on to c one, c two, c three, ठीक है, done sir, c one, c two, c three, done है सर, डन है, बिल्कुल डन है। तो ये हो जाएगा z के साथ जो लगता है ना वो सी वन होता है, z के साथ देखो बेटा, देखो z के साथ जो लगता है वो c होता है, ठीक है सर। तो बेटा z के साथ जो लगा हुआ है वो c है, माइनस टू फोर माइनस का one, minus two four minus one, तो माइनस टू फोर माइनस वन, ये हो गया A B C, A one B one C one, A two B, ये देखो A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three. अब आखिरी चीज और देख लेते हैं, D one D two D three. अब सुनो यहां बस ध्यान से सुनना, यहां आपको दिक्कत हो जाएगी नहीं तो। देखो कई बार क्या होता है, मैं फिर बोल रहा हूं सुन लो, आपको इक्वेशन ऐसी दी होगी, ऐसी, इस टाइप से डी वन हो सकता है इक्वल टू जीरो दिए हो, जीरो मत करना, डी वन को आपको उधर ले जाना है, बस ये अपने दिमाग में अच्छे से सेट कर लो। डी वन अगर आपको डी मतलब वो कांस्टेंट जिसके साथ एक्स वाई जेड नहीं होंगे, अगर डी वन इक्वल टू में दिया है तो, तो मजा आ गया, बिल्कुल सही है। जैसे यहां दिया इक्वल टू में माइनस फाइव, इक्वल टू में सिक्स, इक्वल टू में फोर, ये सब D one D two D three है। तो यहां डी वन आ गया माइनस का फाइव, डी टू आ गया सिक्स और डी थ्री आ गया बेटा फोर। समझ गए ना? तो पहला काम तो हमको ये करना है कि हमें A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, D one D two D three, इनको निकालना सीखना है with the help of equation. Extraction हमको सीखना है, ठीक है। तो हमने एक्सट्रैक्शन सीख लिया है सर, कोई दिक्कत कोई समस्या? नो दिक्कत नो समस्या। इतनी बात क्लियर है? ये सर क्लियर है। चलो इसको मैं कर देता हूं क्लियर। अभी मैंने इसको कर दिया क्लियर। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट स्टेप पे। चलो ये हो गया अपना, ठीक है सर, डन, ठीक है। वापस बुला लिया अपन ने भाई, काहे के लिए दोबारा डिलीट दोबारा से लिखना पड़ता। तो पहला काम तो हो गया कि हम एक्सट्रैक्ट करना सीख गए पूरी इक्वेशन को देख के, A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, D one D two D three. इन इक्वेशंस को सॉल्व करने का मतलब क्या होता है? What is the meaning of solution of system of linear equations? सुनो, सॉल्यूशन का मतलब होता है सर एक्स, वाई और जेड की वैल्यूज निकालना, इनकी वैल्यूज निकालना कि एक्स की क्या वैल्यू है, वाई की क्या वैल्यू है और जेड की क्या वैल्यू है। So the main game is to calculate the value of the variables X Y Z. दूसरी चीज है ना, ये बात तो क्लियर हो गई सर। नेक्स्ट, अब इसका एक पैटर्न होता है बेटा, एक पैटर्न होता है <coughs> आप कह सकते हो एक तरीका होता है। क्या तरीका होता है सर? सुनो, तरीका यह है कि हमको तीन मैट्रिसेस बनाने हैं इन इक्वेशंस की मदद से। सर तीन? हाँ तीन। कैसे सर? सुनते जाना। एक matrix बनाना है x का कोएफिशिएंट, y का कोएफिशिएंट और z का कोएफिशिएंट, इनका मतलब सर a1, b1, c1 और तीनों इक्वेशन के लिए तो फिर सर a2 इसका कोएफिशिएंट, y का कोएफिशिएंट b2 और c2। Sir तीसरे इक्वेशन के लिए भी हाँ a3, b3, c3। जैसे ही तुमने ये matrix बना लिया, ये हो गया हमारा पहला matrix और इसको हम बोल देते हैं ए। क्या बोल देते हैं? ए। पहला काम तो ये हो गया, ठीक है। चलो सर यही काम अपन यहां करते हैं, ठीक है, ओके। तो यहां पहला matrix ए बनाने की कोशिश करते हैं। पहला matrix ए कैसे बनेगा सर? कोएफिशिएंट्स की मदद से। तो sir A one, B one, C one, ठीक है, माइनस सेवन, टू और माइनस टू, टू और माइनस टू, ठीक है। फिर A two B two C two, A two B two C two, ठीक है सर, टू वन फोर, ये हो गया ए टू, बी टू और C two, A three B three C three, three minus five and minus one. Sir ये बन गया हमारा पहला कोएफिशिएंट का matrix जिसको हम बोलते हैं ए। तो ये ए बन गया सर, क्या बन गया? Matrix A. अच्छा दूसरा matrix क्या बनाना है सर? दूसरा matrix बनाना है बेटा हमें वेरिएबल्स का। कौन कौन से वेरिएबल्स हैं सर? एक है एक्स, वाई <clears throat> और तीसरा Z। Sir X Y Z यही सब है। इनको बेटा वर्टिकल फॉर्मेट में बनाओ, वर्टिकल कॉलम फॉर्मेट में। तो सर यहां लिखा एक्स, उसके नीचे वर्टिकल फॉर्मेट में वाई, उसके नीचे जेड, और इसको matrix में क्लोज कर दो बेटा। ये हो जाएगा हमारा matrix बी। <clears throat> क्या हो जाएगा? Matrix B, sorry matrix B कह रहा हूं यार, matrix एक्स। ये हो जाएगा matrix एक्स। यही हमें निकालना है। तीसरा matrix और बनेगा, ध्यान से सुन लो बनाना। तीसरा matrix बनता है बेटा D1, D2, D3 की मदद से। लेकिन एक बात ध्यान रखना, एक बात ध्यान रखना, तभी बन पाएगा जब इक्वल टू में D1, D2, D3 हो। मान के चलो ऐसे इक्वेशंस आ जाएं कि D1 हमें RHS में LHS में दिया, तो आपको उधर ले जाना पड़ेगा, आपको उधर ले जाना पड़ेगा, आपको उधर ले जाना पड़ेगा। ये अपनी गांठ बांध लो दिमाग में अच्छे से, ठीक है, डन सर। तो D1, D2, D3, minus five, six और फोर, बेटा इसको भी वर्टिकल फॉर्म में बनाओ, minus five, six and four. Sir ये वर्टिकल फॉर्म में हो गया और इसको हमने बोला सर matrix बी। ये तीन matrix आपको निकालने आने चाहिए, पहली बात तो ये क्लियर कर लो, ठीक है सर। तीन matrix हमको निकालने आने चाहिए, एक matrix ए जो कि कोएफिशिएंट का matrix होता है, दूसरा matrix एक्स जो कि अननोन चीजों का matrix होता है, जैसे अपन को एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है तो X Y Z vertical form में लिख दो, और फिर कोएफिशिएंट्स को वर्टिकल फॉर्म में लिख दो जो matrix बी हो जाएगा। कोएफिशिएंट्स ये होते हैं बेटा, ये जिनके साथ एक्स वाई जेड तीनों कोई भी, कोई भी मल्टीप्लाई में नहीं होता। डन है? यस सर। <clears throat> इतनी बात क्लियर है? यस सर। अब सुनो, सुनते हैं ना मेन चीज, हम सीख गए सर ए एक्स और बी निकालना। उसके बाद हमें दूसरा स्टेप याद करना है बेटा, a into x is equal to B होता है और हमें x निकालना है, तो a उधर जाएगा तो बेटा a क्या हो जाएगा सर, ये x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, a उधर जाएगा तो बेटा a inverse b। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोली बेटा मैंने, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोली। ये क्या है sir, a x into B बन गया, a x is equal to B बन गया है ना, a x is equal to B बन गया। देखो ये कोएफिशिएंट्स के हो गए, कोएफिशिएंट्स हो गए, ठीक है, कोएफिशिएंट्स का matrix, ये हो गया अननोन वेरिएबल्स का matrix एक्स वाई जेड, ये हो गया कोएफिशिएंट का matrix, है ना। देखो बेटा ये हो गया कोएफिशिएंट्स का matrix, सॉरी हाँ कोएफिशिएंट्स का matrix, ये हो गया अननोन वेरिएबल का matrix, ये हो गया बेटा अपना कांस्टेंट का matrix. बेटा this matrix into this matrix is equal to this matrix, यानी a into x is equal to B. ये आपको याद करना है। किन की मदद से बनेगा ये पूरा? ये बनेगा सर तीन इक्वेशंस की मदद से। मेरी बात ध्यान से सुन लो, पूरे स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं, ठीक है? क्लियर है सर? हाँ क्लियर है, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है सर। अब बात है केसेस की। अब हमें केसेस पढ़ने पड़ेंगे बेटा। क्या पढ़ने पड़ेंगे सर? केसेस। इसको मैं इधर साइड में कर दूं, अभी ये पढ़ेंगे अपन, टेंशन नहीं लो, <clears throat> टेंशन नहीं लो। देखो सुनते जाना। Case number one, case number one, ठीक है। इसको मैं जैसे इरेज कर भी दूं तो कोई दिक्कत नहीं है। यहां से शुरू करते हैं। A X is equal to B आ गया सर अपने पास, ठीक है, डन सर। बेटा ध्यान से सुनना, ये हमें निकालना है। इसमें छोटा x, छोटा y और छोटा z है। ये matrix कोएफिशिएंट का है, बहुत सारे कोएफिशिएंट्स हैं नौ, और ये बेटा कांस्टेंट का matrix है, ठीक है, डन सर। बात समझने की कोशिश करना बेटा, आराम से समझा रहा हूं मैं। <clears throat> जी सर, अगर ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, अगर कोएफिशिएंट का जो matrix है जिसमें बहुत सारे नंबर्स हैं, अगर ये matrix मेरे प्यारे, अगर ये matrix हमारा नॉन सिंगुलर हुआ, नॉन सिंगुलर मतलब if if determinant of A is not equal to zero, याद है कि भूल गए? मैं नहीं बताऊंगा ज्यादा बेटा, प्रीवियस Video उठा के देख लेना नॉन सिंगुलर की बाकी क्या मतलब होता है। अगर ए नॉन सिंगुलर matrix हुआ, यानी ए का डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर नहीं हुआ, नॉन सिंगुलर का मतलब यही होता है। अगर ये कंडीशन आ गई, अगर ये कंडीशन आ गई तो हमें पता है कि भैया फिर तो ए का inverse एग्जिस्ट करेगा। हाँ सर, ए का inverse एग्जिस्ट करेगा। अगर ये कंडीशन आ गई तो समझ जाना हम ये वाला मेथड अपनाएंगे, ये वाला मेथड एक्स, यानी ये एक्स जो है ना, ये एक्स, एक्स जो matrix है ना, ये क्या था याद करो, ये ये वाला matrix था सर, एक्स वाई जेड, ये वाला matrix था। ये देखो <clears throat> दिखाऊं, देखो क्या है एक्स, एक्स वाई जेड, यही तो निकालना है ना। हाँ सर, अगर ये वाला matrix जो ए है ये नॉन सिंगुलर है, मतलब इसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं आ रहा है, तो ही हम ये वाला फॉर्मेट यूज कर सकते हैं। कौन सा? ये वाला x is equal to A inverse B, तब कर सकते हैं हम। अगर ऐसी बात आ जाए तो अपन क्या कर सकते हैं सर, तब हम एक काम कर सकते हैं सर, ये वाला पैटर्न यूज कर सकते हैं। ये कैसे आएगा चलो ये देख लेते हैं। छोटा सा छोटा सा दो तीन स्टेप्स है। हमें पता है सर कि A into X is equal to B, ये तो हमें पता है। हाँ सर, दोनों तरफ ए inverse का अपन कर देते हैं क्या सर, मल्टीप्लाई। दोनों तरफ ए inverse का कर देते हैं क्या सर, मल्टीप्लाई। अब मेरी बात सुनना, अगर आप इन दोनों के पीछे लिख रहे हो ए inverse, यहां आगे, अगर यहां लिख रहे हो ए inverse, क्योंकि ए inverse का मल्टीप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, तो बेटा यहां भी इसके जस्ट पीछे ही आपको ए inverse लिखना पड़ेगा। क्लियर है? हाँ सर। अब आपको पता है ए इंटू ए inverse होता है आइडेंटिटी matrix, है ना, ए इंटू ए inverse ये पूरा बेटा होता है I, x is equal to A inverse B. तो ये हो जाएगा identity matrix into X matrix is equal to A inverse B. अब आइडेंटिटी matrix जब किसी matrix से मल्टीप्लाई होती है तो आइडेंटिटी matrix गायब हो जाती है, तो यहां एक्स आ जाएगा, x is equal to A inverse B. और बेटा यही अपना पहले लिख चुका था मैं, <clears throat> ठीक है, डन है, बिल्कुल डन है सर। मेरी बात कान खोलकर सुन लो, ये तभी पॉसिबल है जब ए नॉन सिंगुलर matrix होगा। ये पूरी कंडीशन पढ़ ली? हाँ सर पढ़ ली, परफेक्ट है, परफेक्ट है, ठीक है। अब बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहां से लेकर यहां तक आपको पढ़नी पड़ेगी। क्या? अगर आप ये पूरी कंडीशन फॉलो कर रहे हो, अगर आप ए inverse इंटू बी निकाल के एक्स की वैल्यू निकाल रहे हो, तो आप ए को नॉन सिंगुलर साबित करोगे। अगर आप ये कंडीशन फॉलो कर रहे हो, ए को नॉन सिंगुलर साबित कर रहे हो, ये पूरी फॉर्मेट यूज करके एक्स यानी एक्स वाला matrix कौन है, X Y Z, X Y Z की वैल्यू निकाल रहे हो, तो इसका मतलब आप एक यूनिक सॉल्यूशन निकाल रहे हो। इसका मतलब क्या है, अगर ये पूरा फॉर्मेट आप फॉलो कर रहे हो तो आप एक यूनिक सॉल्यूशन निकाल रहे हो। यूनिक मतलब x की एक वैल्यू आएगी, y की एक वैल्यू आएगी, z की एक वैल्यू आएगी। This is called as unique solution. समझ गए? अच्छा, क्लास टेंथ में आपने एक चीज पढ़ी थी, चलो टेंथ को मारो गोली, मेरी बात सुनो। अगर सॉल्यूशंस आ पाए तो उनको बोला जाता है कंसिस्टेंट। क्या बोला जाता है? कंसिस्टेंट। बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, कंसिस्टेंसी नॉन कंसिस्टेंसी पढ़ लो, because ये आगे चल के हमें क्वेश्चंस में पूछने वाले हैं, ठीक है। अगर हमें, चलो अच्छा मैं बाद में बताऊंगा, ये छोड़ो, ठीक है, ये पूरा हो गया। हाँ सर, मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूं, एक बार फिर से सुन लो। देखो सुनो, हमारे पास तीन इक्वेशन है, ठीक है, A one X plus B one Y plus C one Z plus D one नहीं, is equal to D one. आपको डी वन आगे चाहिए पड़ेगा, ठीक है। फिर ए टू एक्स, थोड़ा आप जल्दी लिखूंगा, plus B two Y plus C two Z is equal to D two. और बेटा लास्ट एक और इक्वेशन है, A three X plus B three Y plus C three is equal to C three Z is equal to D three. अगर आपके पास ये तीन इक्वेशंस है, तीन वेरिएबल्स वाली, तो आपका पहला काम क्या है, आप तीन मैट्रिसेस बनाओ, ठीक है। पहला मैट्रिक्स कौन होगा? पहला मैट्रिक्स होगा एक्स, वाई और जेड के कोएफिशिएंट्स। तो एक्स का कोएफिशिएंट है ए वन, वाई का कोएफिशिएंट है बी वन, z का कोएफिशिएंट है c1। अब यहां कौन है, x का कोएफिशिएंट है a2, y का कोएफिशिएंट है b2 और z का कोएफिशिएंट है c2, ठीक है। X का कोएफिशिएंट a3, y का कोएफिशिएंट b3 और z का कोएफिशिएंट कोएफिशिएंट c3। तो ये बन गया बेटा कोएफिशिएंट का पहला matrix, ठीक है, डन सर, जिसको अपन matrix A बोलते हैं। दूसरा matrix बनाओ, मतलब कि उन उन चीजों का matrix बनाओ वो भी वर्टिकल फॉर्म में जो हमें फाइंड करनी है। हमें तो सर x की और y की और z की वैल्यू फाइंड करनी है, तो x, y और z इन तीनों का वर्टिकल यानी कॉलम वाला matrix बना दो। इसको बोला जाएगा x। क्या बोला जाएगा? इस matrix को बोला जाएगा x। और इक्वल टू करके एक और matrix बनाओ जो इस बार आएगा बेटा कांस्टेंट वाली चीजों का, यानी वो चीजें, वो नंबर्स जिनमें कोई x y z multiply नहीं है, यानी सर d1, d2 और d3। समझ गए? हाँ सर समझ गए। और इसको बोला जाता है b। तो a into x is equal to b होता है। क्या होता है? A into x is equal to b। और अगर आप a यहां से हटा के वहां लगाना चाह रहे हो कुछ ऐसा, x is equal to a inverse b। Suppose आप a यहां से हटा के वहां, क्योंकि वहां जाएगा तो inverse हो जाएगा। अगर आप ये करना चाह रहे हो तो ये करने से पहले आपको एक कंडीशन सेटिस्फाई करनी पड़ेगी, चेक करनी पड़ेगी कि भैया जो a है, जो a है वो नॉन सिंगुलर होना चाहिए, मतलब a का डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर ये चीज हो गई तब आप ये वाली कंडीशन लगा सकते हैं जिसको x is equal to a inverse b बोला जाता है। अभी क्लियर हो गया होगा, मैंने शुरू से लेकर एंड तक जल्दी से रिवाइज करा दिया आपका। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर, इतनी बात तो डन है सर, बिल्कुल बहुत धुआंधार तरीके से डन है। ये तो था केस नंबर वन जिसमें यूनिक सॉल्यूशन निकालने की पूरी प्रक्रिया हमने पढ़ ली। अच्छा, यूनिक सॉल्यूशन पे ध्यान देना बेटा। यूनिक सॉल्यूशन का मतलब x y z जो आपको तीनों की वैल्यू निकालनी है जो इसमें मौजूद है, तो ये इसमें x y z की एक एक वैल्यू आएगी, x की एक वैल्यू, y की एक वैल्यू, z की एक वैल्यू, एक एक वैल्यू आएगी। इसको बोला जाता है यूनिक सॉल्यूशन, ठीक है, डन है? यस सर। इस पूरे मेथड को बोला जाता है matrix method of finding solution of system of linear equations. ये पूरा मेथड क्या है? Matrix मेथड, जिसमें बेसिकली हम inverse की मदद से वैल्यूज फाइंड करेंगे। inverse हमने निकालना सीख लिया अपने प्रीवियस एक्सरसाइज में, प्रीवियस पूरे वीडियोस में inverse ही inverse तो निकाल रहे थे, ठीक है। इसको मैं इरेज करना चाहता हूं। अब चलते हैं नेक्स्ट केस नंबर टू।
मान के चलो अब तुमने ये चीज चेक करी, ये तुमने बना लिया और तुमने कहा कि यार मैं x is equal to A inverse B करना चाहता हूं, लेकिन तुम्हारे दिमाग में आया कि जीशान सर ने बताया था कि ये करने से पहले, ये, ये करने से पहले मतलब ए को वहां ले जाने से पहले, ए को inverse बनाने से पहले जीशान सर ने बताया था कि यार ए का डिटर्मिनेंट चेक कर लेना, जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। अगर ये कंडीशन आ गई तो आप इस वाली रूल को फॉलो कर सकते हो। लेकिन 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 अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो आ गया तो अब क्या होगा? तब तो बवंडर हो जाएगा, क्योंकि अगर आपने ये देखा कि भैया ए वाले matrix का डिटर्मिनेंट जीरो आ रहा है तो आप समझ जाना कि ए का inverse नहीं निकल सकता, ए का inverse नहीं निकल सकता। तब क्या करेंगे? What can be done in that such condition? इस कंडीशन को बोला जाता है ए इज सिंगुलर matrix, है ना। इस कंडीशन को बोला जाता है A is non singular matrix, और नॉन सिंगुलर में ये लग जाता है, ए inverse आ जाएगा। लेकिन अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो आ गया, सिंगुलर matrix आ गया ए, तब क्या होगा सर? ओ भाई, तब अलग कंडीशन है, तब अलग रूलिंग है, तब अलग स्टेप्स हैं। क्या पढ़ते हैं इस कंडीशन में बेटा? हम ये नहीं निकालेंगे, हम ये नहीं निकालेंगे, हमें क्या निकालना पड़ेगा? हमें निकालना पड़ेगा सर जी ये, ये निकालना पड़ेगा। इस कंडीशन में हम क्या कैलकुलेट करेंगे सर? हम adjacent of B, adjacent of B into A, sorry adjacent of A into B, मैं बी लिख दिया मैंने, adjacent of A into B, समझ गए? एडजेसेंट ऑफ ए, बड़े वाले matrix का एडजेसेंट निकालो और उसका एडजेसेंट जो भी आए बेटा बी से मल्टीप्लाई कर दो, कांस्टेंट वाले matrix से मल्टीप्लाई कर दो। समझ गए? यस सर, ध्यान देना, बहुत ध्यान देना, ईमानदारी से बहुत सुन लो। इन दिस केस अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए हम फाइंड करें और वो जीरो के इक्वल आ जाए तो भैया समझ जाना कि ए का inverse यहां एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये सिंगुलर है। ए का inverse नॉन सिंगुलर पे निकलता है, जब डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो नहीं आता तब जाके आप ए का inverse निकाल पाओगे और ये फॉर्मेट फॉलो कर पाओगे। लेकिन अगर ए का डिटर्मिनेंट जीरो आ गया तो हम समझ गए कि ए जो है वो सिंगुलर matrix है जिसका inverse निकालना इंपॉसिबल है। तो inverse नहीं आएगा तो हम ये वाला फॉर्मेट भी फॉलो नहीं कर पाएंगे। तब क्या करेंगे? तब हमें ये फॉर्मेट फॉलो करना पड़ेगा, adjoint of A into B निकालना है, adjoint of A into B निकालना है।
क्लियर है? हाँ सर। <clears throat> अब जब हम adjoint of A into B निकालेंगे, ये क्यों निकाला सर हमने, ये तब, ये कब निकाला, क्या कंडीशन है? ये तब निकाला सर हमने जब हम ए inverse बी ये ऐसे ना निकाल पाए, एक्स की वैल्यू इन तीनों यानी एक्स की वैल्यू हम ए inverse बी करके ना निकाल पाए, मतलब ये कंडीशन जब नहीं आएगी तब हम ये नहीं ले पाएंगे। ये कंडीशन जब नहीं आएगी तो समझ जाओ फिर ये कंडीशन आएगी, और ये कंडीशन अगर आई तो हम समझ जाएंगे कि हमें क्या सर, हमें ये वाला पैटर्न यूज करना पड़ेगा। समझ गए? यस सर। अच्छा, अगर ये पूरा सॉल्व होने पर, अब दो कंडीशन और है, दो कंडीशन फर्दर, दो कंडीशंस और हैं। क्या? अगर ये कंडीशन ये यूज करने पर हमें दो अलग-अलग रिजल्ट्स मिल जाए, कभी-कभी हो सकता है आपको रिजल्ट मिल जाए जीरो, कभी-कभी हो सकता है आपको रिजल्ट मिल जाए जीरो, और कभी-कभी आपको रिजल्ट मिल जाएगा, हो सकता है नॉन जीरो, मतलब जीरो ना मिले। ठीक है, कभी-कभी आपको adjacent adjoint A into B zero भी मिल सकता है, कभी-कभी नॉन जीरो भी मिल सकता है। <clears throat> ठीक है, समझ में आ रही है? यस सर। अगर आपको ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको इस कंडीशन में जीरो नॉन जीरो वैल्यू मिल जाए, मतलब आपको, आपने जब ये सॉल्व किया adjoint of A into B solve किया और आपने देखा कि ये तो जीरो आ रहा है, sorry adjoint of B, adjoint of A into B आपने सॉल्व किया और आपने कहा ये जीरो के इक्वल नहीं आ रहा है, it is not equal to zero, you have to learn these conditions. तब आप समझ जाना, आप आराम से समझ जाना कि यार सिंपल सी बात है, यहां पर सोल्यूशन एग्जिस्ट ही नहीं करता, यहां नो सोल्यूशन आएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे? यहां आएगा, मैं ऊपर लिख देता हूं नो सोल्यूशन। क्या आएगा बेटा? No solution. पूरी एक टेबल बना के दिखाऊंगा अभी आपको, ठीक है, डन सर। लेकिन अगर, अगर आंसर जीरो आ गया, अगर आंसर जीरो आ गया तब क्या कहेंगे? अगर आंसर जीरो आ गया then the system may be either consistent and non consistent according as the system have either infinite, infinitely many solutions और नो सॉल्यूशन। तो इस कंडीशन में बेटा अपन को क्या कहना पड़ेगा? इस कंडीशन में कहना पड़ेगा कि सर <clears throat> या तो बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे या तो नो सॉल्यूशन होगा, या तो नो सॉल्यूशन होगा सर, या फिर बहुत सारे सॉल्यूशंस होंगे, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। अब आपको मैं पूरी टेबल बना के बताता हूं, ठीक है। Let me make a proper table, और टेबल बना के आपको समझाता हूं क्योंकि बिना टेबल के आप समझ नहीं पाओगे, ठीक है। तो टेबल बनाते हैं सर। देखो सुनो मेरी बात सुनो, अरे यार स्टाइलस गिर गया। <clears throat> देखो मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है बेटा। हमारे पास क्या है? हमारे पास तीन इक्वेशंस हैं, तीन तीन वेरिएबल्स में है, तीनों क्या है बेटा? लीनियर इक्वेशंस हैं। तीन इक्वेशंस हैं, तीन वेरिएबल्स में है, तीनों लीनियर इक्वेशंस हैं। साइड में लिखते हैं, ठीक है, साइड में लिखते हैं सर, ठीक है। पहली इक्वेशन है sir A one x plus b one y plus c one z is equal to d one. ध्यान रखना डी वन उधर जाएगा। वैसे तो normally D one L H S में ही आता, plus d one is equal to zero, पर सॉल्यूशन और इस चैप्टर में हमें इसको ऐसे ही पढ़ना है। फिर आएगा a two x plus b two y plus c two z is equal to d two. फिर आएगा a three x plus b three y plus c three z is equal to d three. ये तीन इक्वेशंस आ गई, ठीक है। <clears throat> ओके, मेन काम क्या करना है इनमें सब में एक्स वाई जेड, यानी कि हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है sir, x is equal to question mark, हमें वाई की वैल्यू निकालनी है is equal to question mark, हमें जेड की वैल्यू निकालनी है is equal to question mark. और क्या यूज करना है, यूज मैट्रिक्स मेथड। क्या यूज करना है बेटा, मैट्रिक्स मेथड, ठीक है। तो हमने लिखा सर हमें यहां पर मैट्रिक्स मेथड का उपयोग करना है, ठीक है। अब सुनो कैसे करेंगे। Step number one, step number one क्या है सर, हमें इन तीनों इक्वेशंस की मदद से हमें तीन तीन क्या बनाना है, भूल गए क्या, तीन मैट्रिसेस बनाने हैं। तो हम तीन मैट्रिसेस बनाएंगे जो कुछ इस प्रकार होंगे, ए, एक्स और बी। अच्छा, ए मैट्रिक्स क्या होता है, ए मैट्रिक्स क्या होता है, मैट्रिक्स ए होता है कोएफिशिएंट का मैट्रिक्स, मतलब कोएफिशिएंट क्या कौन होते हैं, एक्स का कोएफिशिएंट कौन है ए वन, वाई का कोएफिशिएंट कौन है बी वन, जेड का कोएफिशिएंट कौन है डी वन। ये कोएफिशिएंट्स होते हैं। तो कोएफिशिएंट्स को मैं क्या कर रहा हूं, अंडरलाइन कर रहा हूं। सर ये है कोएफिशिएंट, ये है कोएफिशिएंट, ये है coefficient. This is coefficient of x, this is coefficient of y, this is coefficient of z in second equation, this is coefficient of x, this is coefficient of y, this is coefficient of z in second third equation. तो सर इन कोएफिशिएंट्स का अपन क्या बनाते हैं बेटा, एक मैट्रिक्स, यानी ए वन, ठीक है, ए वन फिर बी वन फिर सी वन, दूर दूर थोड़ा सा, A one B one C one, फिर आएगा ए टू बी टू, ये अपन स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूं मैं, C two, A three B three C three, और ये हमने मैट्रिक्स बना दिया सर काहे का, हमने मैट्रिक्स बना दिया सर इक्वेशंस का, इक्वेशंस के कोएफिशिएंट्स का, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा वाला बनता है एक्स, और एक्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक्स ही एक ऐसा मैट्रिक्स बनेगा जिसमें अननोन वैल्यूज, जो अपन को जिनकी वैल्यूज निकालनी है वो चीजें आएंगी, और वो चीजें बेटा आएंगी अपनी वर्टिकल फॉर्मेट में, यानी कि हमें ये चीजें जो एक्स वाई जेड बनानी फाइंड करनी है इनको वर्टिकल फॉर्मेट में लिखना हो, एक्स वाई जेड, ठीक है, वर्टिकल फॉर्मेट में सर इनको लिखना है। और बेटा इसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा छोटा लिख दूं मैं इसको, थोड़ा सा छोटा लिखूंगा, एक्स वाई और जेड, ठीक है, ये हमने लिख दिया सर, और इसको वर्टिकल मैट्रिक्स में हमने लिख दिया।
लास्ट वाला matrix जो बनेगा वो कोएफिशिएंट्स का बन गया, हमें अननोन वैल्यूज का बन गया। अब जो लास्ट वाला matrix बनेगा वो बनेगा कांस्टेंट का matrix. इनमें कांस्टेंट क्या है? ये है कांस्टेंट भाई, भाई साहब, ये है कांस्टेंट, ये है कांस्टेंट। तो ये लास्ट वाले matrix बी में आ जाएंगे। कौन? D one, D two as well as D three, ये लास्ट वाले matrix में आ गए। ठीक है, इनको लिख लिया। जब तीन matrix हमारे पास बन गए तो अब हम इक्वेशन जनरेट करेंगे, A X is equal to B. क्या जनरेट कर ली sir? A X is equal to B, ये इक्वेशन जनरेट हो गई। यस सर। इसके बाद अब मेरी बात सुनो, अब हमें स्टार्ट करना है एक्स की वैल्यू निकालना। ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। तो बेटा यहां से शुरुआत होती है सबसे पहले केस की, and the very first case is, first case is, हमें ध्यान से सुनिएगा, हमें सबसे पहला और सबसे आसान और सबसे ज्यादा यूज होने वाला केस यही है। ए को वहां ले जाना है, x is equal to A inverse B. ध्यान से सुनना, x is equal to A inverse B, है ना। ए जो है ना उधर जाएगा, ए inverse हो जाएगा। मेरी बात सुनना। लेकिन ये कब होगा, ये कब होगा? ये सिर्फ तब होगा, ओनली when, ओनली, सिर्फ तब होगा बेटा, ओनली when, when ये जो ए वाला है ना, बड़ा वाला, ये ए, इसका डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल ना आए, मतलब A is non singular. A क्या हो बेटा? Non singular. ए क्या हो बेटा? Non singular. और अगर ए नॉन सिंगुलर है, यानी कि ए का डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं आया, तो हमें पता है कि ए का inverse एग्जिस्ट करेगा। ए का inverse यानी किसी भी matrix का inverse तब एग्जिस्ट करता है, तब बनता है जब वो नॉन सिंगुलर matrix हो। ए inverse एग्जिस्ट करेगा तो हम ए inverse बी ये निकाल सकते हैं। समझ में आ गई बात? यस सर, है ना, बिल्कुल समझ में आ गई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा यही यूज होगा, 95% यही यूज होगा। ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। अच्छा, इन केस मान लो कि हमारे पास, मान लो कि हमारे पास दूसरा केस आ जाए, तब क्या करेंगे? कौन सा? Second case. सेकंड केस में भी दो केसेस हैं बेटा, ध्यान रखना। सेकंड केस खाली नहीं है, सेकंड केस में दो केसेस है। क्या क्या? अगर, अगर, अगर यहां पर हमें पता चले कि ए जो है, जो ए matrix है उसका डिटर्मिनेंट जीरो है, तो हम समझ जाएंगे कि ए सिंगुलर matrix है। हम समझ जाएंगे कि ए क्या है, ए सिंगुलर matrix है। और सिंगुलर matrix में ध्यान से सुनना बेटा, सिंगुलर matrix में inverse नहीं निकाला जा सकता, यानी ए का inverse एग्जिस्ट नहीं करेगा, ए का inverse एग्जिस्ट नहीं करेगा, नॉट एग्जिस्ट। यहां लिख देता हूं व्हाइट कलर से, <clears throat> A inverse Not exist. ठीक है, ए inverse नहीं होगा। अगर ए inverse नहीं निकाल सकते तो अपन ये वाला फॉर्मेट वहाँ अप्लाई नहीं कर सकते। इसका मतलब यहाँ पर हमें कुछ और सोचना पड़ेगा। जी हाँ, यहाँ पर अब हमें सोचना पड़ेगा, ध्यान से सुनिएगा बेटा, बहुत अच्छा और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आप कह सकते हो। एक सेकंड रुकना जरा, ठीक है, यहाँ पर अपन को कुछ और सोचना पड़ेगा और वो क्या है सुनो। यहाँ पर अब अपन को सोचना पड़ेगा कि भैया ए inverse बी से काम नहीं चलेगा, ए inverse बी से काम नहीं चलेगा, एक्स की वैल्यूज, एक्स मतलब एक्स वाई जेड की वैल्यूज नहीं आ सकती इससे। तो हमें क्या सोचना पड़ेगा यहाँ अलग चीज, यहाँ बेटा अपन को adjoint of A into B, sir ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब हमें ये कैलकुलेट करना पड़ेगा, लेकिन इसमें भी भैया दो नाटक हैं। क्या दो नाटक हैं सर ये बताओ। तो चलो इसके दो नाटक देखते हैं, ठीक है, let us visit दो नाटक, इसके दो नाटक नौटंकी देखते हैं इसके, ठीक है। क्या नौटंकी है सर देखते हैं, ठीक है, देखते हैं सर ये दो नौटंकी और क्या, जैसे यहाँ पर दो नौटंकी आ गई भैया, यहाँ से दो नौटंकी आ गई, यहाँ भी दो नाटक शुरू हो जाएँगे। चलो देखते हैं क्या सर, हो सकता भाई साहब ये भी जीरो आ जाए, हो सकता भाई साहब ये जीरो ना आए, ठीक है, ध्यान से सुनना सर जी। हो सकता adjoint of A into B बेटा, adjoint of A into B अपना जीरो के इक्वल ना आए, हो सकता adjoint of A into B अपना जीरो के इक्वल आ जाए। दो अलग अलग कंडीशंस है, ठीक है, छोटी छोटी सी कंडीशन, ध्यान से सुनना। अगर ये कंडीशन आ गई या ये कंडीशन आ गई तो हम रिजल्ट क्या लिख सकते हैं, तो रिजल्ट बेटा आपके सामने ये लिखे हुए हैं। अगर इक्वल टू जीरो नहीं आया, नॉट इक्वल टू जीरो आया, तो समझ जाना बेटा वहाँ सॉल्यूशंस आएँगे ही नहीं, मतलब एक्स की, वाई की और जेड की वैल्यूज आई ही नहीं सकती, आएँगी ही नहीं, नो वैल्यूज। देखो नो सॉल्यूशंस, देखो adjoint A into B is not equal to zero, इसका क्या मतलब हुआ, then solution does not exist, solution है ही नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। और सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा का क्या मतलब है भैया, छोटा एक्स, छोटा वाई और छोटे जेड की वैल्यू नहीं आएगी। बात समझ रहे हैं? यस सर। तो अगर ये कंडीशन आ गई तो हम क्या लिखेंगे सर, नो सॉल्यूशन। क्या लिखेंगे, नो सॉल्यूशन, पक्की बात है, बिल्कुल नो सॉल्यूशन। लेकिन अगर एडजेसेंट ए इंटू बी की वैल्यू जीरो आ गई तब क्या करेंगे, तब क्या करेंगे सर? अगर ये वैल्यू जीरो आ गई तो बेटा यहाँ दो चीजें हो सकती हैं, कंफ्यूजन स्टेट रहेगा, कंफ्यूजिंग स्टेट है ये। क्या कि भैया हो सकता है यहाँ, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ ध्यान से सुनिएगा, हो सकता है यहाँ नो सॉल्यूशन हो। क्या हो सर? हो सकता है यहाँ नो सॉल्यूशन हो, या फिर यहाँ बहुत सारे सॉल्यूशन हो, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस।
हो सकता है यहाँ सोल्यूशन हो ना, कोई सोल्यूशन ना हो, हो सकता है यहाँ इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन हो। एक बात और बतानी है, उसके बाद खत्म कर देंगे। एक बात और बतानी है आपको, क्या सर, अगर सोल्यूशन आए, अगर इस केस को सॉल्व करके हमने x की वैल्यू निकाल ली, मतलब x की वैल्यू आएँगी ओनली दिस, तो अपन क्या बोलेंगे इस केस में? अपन इस केस में बोलेंगे सर, ध्यान से सुन लो, इस केस में क्या बोलेंगे? यूनिक सोल्यूशन। क्या बोलेंगे बेटा? यूनिक सोल्यूशन। ठीक है, यूनिक सोल्यूशन का मतलब है यहाँ कैपिटल X जो अपना ये रहेगा ना, x y z, इसके इक्वल में कोई matrix आएगा तो हम यहाँ x की वैल्यू निकाल लेंगे, y की वैल्यू भी निकल जाएगी बेटा, एक आएगी स्पेशल, और z की भी एक वैल्यू हम निकाल लेंगे, यहाँ ऐसा हो जाएगा। ठीक है, डन सर। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सुन लो, एक क्वेश्चन आता है कंसिस्टेंसी वाला। कंसिस्टेंसी, जहाँ पर सोल्यूशन निकल सकते हैं, जहाँ पर सोल्यूशन निकल सकते हैं, जैसे सर यहाँ सोल्यूशन है ना, हाँ सर यूनिक सोल्यूशन है। यहाँ कौन से सर, यहाँ अपन को नो सोल्यूशन है, मतलब ये तो नहीं होगा, नो सोल्यूशन। यहाँ सोल्यूशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जहाँ सोल्यूशन निकलेंगे वो होती है कंडीशन कंसिस्टेंसी, और जहाँ सोल्यूशन नहीं निकलेंगे वो होती है इनकंसिस्टेंसी। अब अपन ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वाले हैं, ठीक है, चलो सर स्टार्ट करते हैं। इसको मैं इरेज करता हूं बेटा, ये गया। Question number one, examine the consistency. भैया कंसिस्टेंसी बताओ, ठीक है, एग्जामिन दी कंसिस्टेंसी मतलब ये जो दो हमें आप कह सकते हो इक्वेशंस दी गई हैं, ये कंसिस्टेंट हैं या नहीं। अब ये दो दी गई है बेटा, अब दो में क्या करेंगे सर? बेटा यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमें कंसिस्टेंसी चेक करनी है। कंसिस्टेंसी मतलब अभी बता देता हूँ, सोल्यूशन नहीं निकालना है। बात नंबर एक, अब तुम देख के डर मत जाना कि सर ये तो तीन इक्वेशन, तीन वेरिएबल वाला इक्वेशन नहीं है, दो ही इक्वेशंस है, बस टेंशन नहीं लो। देखो अपन के पास एक इक्वेशन वन एक्स, वन लिख रहा हूँ बेटा मैं जानबूझ के, प्लस टू वाई, ठीक है sir, is equal to two दिया है, ठीक है, नो इशू। दूसरा है बेटा two x plus three y, ठीक है, two x plus three y is equal to बेटा थ्री दिया है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, सबसे पहला जो काम है, स्टेप याद करो आप, तो सबसे पहला काम है कोएफिशिएंट्स का ए एक्स बी बनाना है ना, ए फिर एक्स और फिर बी, ये वाले तीन अपन को सेट वो बनाने हैं matrix. ए होता कोएफिशिएंट का, एक्स का कोएफिशिएंट वन, वाई का कोएफिशिएंट टू, एक्स का कोएफिशिएंट टू, वाई का कोएफिशिएंट थ्री। तो बेटा इनका कोएफिशिएंट्स का अपन को सेट बन, वो matrix बनाना है, तो चलो चलो बना लेते हैं। One two two three, one two two three, ठीक है, इसका matrix बना दिया।
एक्स होता बेटा अननोन चीजों का matrix, वो भी वर्टिकल, तो अननोन चीजें तो एक्स और वाई हैं, बस एक्स और वाई है, हाँ सर, है ना, एक्स वाई। तो बेटा यहाँ एक्स लिखेंगे छोटा, यहाँ वाई लिखेंगे और ये वर्टिकल बना दिया। ये एक्स और वाई का क्या है बेटा, एक्स कैपिटल एक्स क्या है, एक matrix है अननोन वैल्यूज का। बी क्या है, बी बेटा ये ये इनका इनका आ, वो है, इनका matrix है और वो भी इक्वल टू में लिखे होने चाहिए। तो सर टू और थ्री लिख देंगे, टू और थ्री, ठीक है, और इनका भी अपन ने matrix बना दिया है ना, और इक्वल टू लिख दो, मतलब sir A into X is equal to B, ये बना दिया। डन है सर, बिल्कुल डन है। अगर आप नोटिस करो तो अपन अपन यहां तक आ गए है ना, A X is equal to B यहां तक आ गए है ना, A X is equal to B. अब क्या करना है सर, अब अपन को मेन काम करना है एंड that is a का, ए का यहां पर क्या चेक करना है बेटा अपन को, अपन को चेक करना है, ध्यान से सुनो बेटा, अपन को यहां मेनली यहां पर लिखना चाहिए था मुझे, यहां हमको डिटर्मिनेंट ऑफ ए चेक करना पड़ेगा, इसकी वैल्यू चेक करनी पड़ेगी, तब जाके हम स्प्लिट कर पाएंगे, है ना। यहां हमको डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू चेक करनी पड़ेगी, तब जाके हम स्प्लिट कर पाएंगे दो केसेस में। तो अब अपन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू चेक करते हैं, चलो तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालो sir, determinant of A, A तो ये है, तो इसका डिटर्मिनेंट आएगा वन टू टू थ्री, ठीक है। कैसे आता है determinant, one into three sir, one into three minus two into two, ठीक है सर, तो ये हो जाएगा माइनस का वन, बेटा माइनस का वन आया, डिटर्मिनेंट ऑफ ए अपन को माइनस का वन दिया। मेरी बात सुनना ध्यान से, देखो डिटर्मिनेंट ऑफ ए हमारे पास आ गया माइनस वन, जो कि जीरो के इक्वल नहीं है, जीरो के इक्वल तो नहीं आया ना, नहीं सर जीरो के इक्वल नहीं आया। अगर ये जीरो के इक्वल नहीं आया, ये तो माइनस वन आया, जीरो तो आया ही नहीं है, और अगर ये जीरो के इक्वल नहीं आया तो ये वाला केस फॉलो होगा, ये वाला केस फॉलो नहीं होगा। This is equal to zero, है ना। जबकि डिटर्मिनेंट ऑफ ए कहां चला गया यार, मैंने यहां लिखा ही नहीं है, ये लिखना चाहिए था मुझको, determinant of A is equal to, is not equal to zero वाला ये केस है, ठीक है, ये नॉट इक्वल टू जीरो वाला केस है, समझ में आ रहा, determinant of is not equal to zero. तो हम क्या समझ गए कि determinant of A equal not equal to zero है, तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा। और क्या आएगा बेटा, जैसे ही हमने ये देखा, ये देखा, ये वाली चीज हमने नोटिस करी, हम समझ गए कि क्या आंसर आएगा, यूनिक सोल्यूशन, मतलब सोल्यूशन है तो अपन क्या बोलेंगे, यूनिक सोल्यूशन होगा। क्या बोलेंगे, सोल्यूशन नहीं निकालना है, सिर्फ अपन को बताना है यूनिक सोल्यूशन होगा। और यूनिक सोल्यूशन मतलब सोल्यूशन है ना, हाँ सर, अगर सोल्यूशन है, यूनिक हो या बहुत सारे हो, अगर सोल्यूशन है तो समझ जाना आंसर क्या आएगा, कंसिस्टेंट।
क्या आएगा? कंसिस्टेंट पेयर। तो भैया ये दोनों पेयर कंसिस्टेंट है। हमें कंसिस्टेंसी चेक करनी थी कि आंसर कंसिस्टेंट है या नॉन कंसिस्टेंट है। अगर आंसर आता नो सॉल्यूशन, अगर ये वाला आंसर आता कि पहले ये फाइंड करते और ये आता, समझ रहे, डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो के बराबर आ जाता, फिर अपन फाइंड करते आगे ए inverse एक्स तो अपन निकाल नहीं सकते, फिर ये फाइंड करते adjoint of A into B, और फिर अगर ये आ जाता तो कह देते नो सॉल्यूशन, और अगर ये आ जाता तो कह देते कंसिस्टेंसी भी हो सकती, इनकंसिस्टेंसी भी होती, नो सॉल्यूशन और इनफाइनाइट सॉल्यूशन भी हो सकते। समझ में आ गई बात? यस सर। चलो आगे चलते हैं। तो इसका आंसर आ गया the given pair of lines is consistent. Next, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है solve the system of linear equations. हमें इनको सॉल्व करना है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, two x minus y is equal to minus two, ठीक है बेटा मैं चाहता हूं कि आप यहां वन लगा दो, ठीक है, जहां ना हो वन वहां वन लगा दो। Three x plus four plus four y is equal to three, ये अपन ने लिख दिया। मेन पहला काम, अपन को अब x और y की वैल्यू निकालनी है, कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी नहीं बतानी है, हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले हमारे दिमाग में आना चाहिए a, x और b। तो a क्या है? एक matrix है और वो matrix कोएफिशिएंट का है, मतलब x का कोएफिशिएंट टू, y का कोएफिशिएंट माइनस वन, तो टू और माइनस वन। x का कोएफिशिएंट थ्री, y का कोएफिशिएंट फोर, थ्री और फोर, ठीक है सर। तो अपन ने ये बना दी, क्या बना दिया बेटा? A बना दिया, A matrix. X matrix क्या होता है? एक्स matrix होता है जो अननोन वैल्यूज है उनका matrix, वो भी वर्टिकल फॉर्म में। अननोन वैल्यूज है बेटा एक्स और वाई, तो यहां हमने क्या बनाया, यहां हमने बनाया अननोन वैल्यूज का एक्स और वाई का matrix. बी होता है बेटा matrix of coefficient minus two और थ्री, कॉन्स्टेंट्स है, कॉन्स्टेंट्स का होता है बी, कोएफिशिएंट्स नहीं कॉन्स्टेंट्स। तो बी की जगह आएगा माइनस टू एंड थ्री और इसको बंद कर दो। और बेटा ध्यान से आप बस एक चीज याद रखना, यहां इक्वल टू लिख दो, बस खत्म। यानी कि sir A into X is equal to B. Clear है सर? हाँ बिल्कुल क्लियर है। अब इतना करने के बाद हमें x और y की वैल्यू निकालनी है, पर हमारा सबसे पहला आ, आप कह सकते हो कि सबसे पहला स्टेप क्या होता है बेटा? सबसे पहला स्टेप होता है कि हमको क्या निकालना पड़ता है बेटा? सबसे पहले हमको a का डिटर्मिनेंट चेक करना पड़ेगा, क्योंकि इस कंडीशन के बाद ध्यान से सुनना, A X is equal to B के बाद आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए चेक करना पड़ेगा। अगर ये जीरो आ गया तो आप यहां मुड़ जाओगे, अगर ये जीरो नहीं आया तो आप यहां मुड़ जाओगे, ठीक है, डन सर। तो चलो चेक करते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए। बेटा ए का डिटर्मिनेंट होगा two three minus one and four, ठीक है, डन सर। टू फोर सा बेटा eight minus three into one minus का थ्री, ठीक है, एट नाइन टेन इलेवन, तो ये आंसर क्या आएगा बेटा इलेवन।
इलेवन आया। मतलब जो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आया, जो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आया वो जीरो नहीं आया, is not equal to zero. और जैसे ही हमने ये चीज देखी, हम कहां मुड़ जाएंगे, हमारी हमारी कैलकुलेशन कहां चली जाएगी, हमारी कैलकुलेशन इस डायरेक्शन में चली जाएगी। Determinant of A is not equal to zero, unique solutions आएंगे। इस डायरेक्शन में हमारी कैलकुलेशन चली जाएगी, मतलब हमें ये निकालना पड़ेगा x is equal to A inverse B. जैसे ही हमें समझ में आ गया ये, हम हाल क्या लिखेंगे बेटा, x is equal to A inverse B. ठीक है, तो अपन को बेसिकली अब जो काम करना है वो ए inverse निकालना है। तो चलो ए inverse निकालने का काम शुरू करते हैं। ठीक है, ए का inverse, तो ए inverse कैसे आता है sir, one upon determinant of A into adjoint of A. ये तो यार सीख चुके अपन प्रीवियस एक्सरसाइज में कितनी बार करा है। ठीक है सर, तो ये तो ऑलरेडी अपन निकाल चुके बेटा, ये तो ऑलरेडी अपन निकाल चुके हैं। कितना आया था अपना, ये आ गया था इलेवन, है ना। तो मेन गेम है अब एडजॉइंट ऑफ ए निकालना। तो एडजॉइंट ऑफ ए भी बड़े आराम से आ जाएगा। कैसे आएगा, देखो ए अपन को क्या दिया है, ए अपन को दिया है मतलब अपन ने निकाला two minus one three and four. ठीक है, ये ए है। एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकलेगा सर? सर दो बाय दो का एडजॉइंट तो बड़े आराम से निकल जाता है, बिल्कुल छोटे तरीके से। तो एडजॉइंट ऑफ ए अगर हम निकालेंगे इसका दो बाय दो का, टू बाय टू का, तो ये और ये जगह चेंज कर लेंगे अपनी। ठीक है, फोर यहां आ जाएगा, टू यहां चला जाएगा, टू एंड फोर अपनी जगह चेंज कर लेंगे। कोई दिक्कत कोई समस्या? No sir. और इन दोनों के सिंबल्स चेंज हो जाएंगे, माइनस वन से ये प्लस वन हो जाएगा, थ्री से बेटा ये पॉजिटिव थ्री से नेगेटिव थ्री हो जाएगा। ये आ गया बेटा एडजॉइंट ऑफ ए। क्या आ गया? एडजॉइंट ऑफ ए। क्लियर है? हाँ सर। तो ए inverse इसकी जगह क्या आएगा बेटा, ए inverse की जगह क्या आएगा, ए inverse की जगह आएगा सर ये वाला पार्ट, ये पूरा है ना, one upon this, one upon this into adjoint of A, adjoint of A, और इंटू बी है तो बेटा इंटू बी को अपन बाद में करेंगे, पहले अपन ये निकाल लेते हैं। तो वन अपॉन बेटा ये क्या आएगा इलेवन, ये क्या आएगा बेटा, ये आएगा इलेवन, ठीक है सर। और एडजॉइंट ऑफ ए अपन ये निकाल चुके हैं four minus three one two, ठीक है, फोर माइनस थ्री वन टू, ठीक है सर, डन है। अब बी लिख देंगे बेटा इसके नीचे, अब इसके नीचे बी लिख देंगे। बी क्या है सर, बी है अपना minus two three, minus two और थ्री, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे और x आ जाएगा, है ना। ये x के इक्वल चल रहा है बेटा, don't forget, ये x के इक्वल में चल रहा है, और x के इक्वल में मतलब x का पूरा अपन को इस बार क्या लिखना पड़ेगा, matrix x और y, ये चल रहा है। क्लियर है क्या? हाँ सर, बस थोड़ा थोड़ा सॉल्व करना सीख जाओ, खत्म खेल। पहले बेटा इन दोनों मैट्रिसेस का अपन को करना पड़ेगा क्या, मल्टीप्लाई। तो इन दोनों मैट्रिसेस का अपन मल्टीप्लाई करते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो कैसे करेंगे सर, आज आंसर इजी है, फोर वन माइनस थ्री टू, ठीक है सर। इस matrix का जो ऑर्डर है वो है टू बाई टू। क्या है ऑर्डर बेटा? टू बाई टू, ये ऑर्डर है टू बाई टू। अच्छा, इस matrix का ऑर्डर क्या है सर? यहां है माइनस टू और थ्री। सर ये है दो रोज एक कॉलम्स, तो इसका ऑर्डर है टू इंटू वन, ठीक है सर। अब जब ये मल्टीप्लाई हो पाएंगे क्या? अगर इसका कॉलम मतलब पहले वाले matrix का कॉलम दूसरे वाले matrix का नंबर ऑफ रोज ये मैच कर जाएं तो मल्टीप्लाई हो पाएंगे, ये मैच कर गए। अच्छा मल्टीप्लाई हो सकते हैं, हाँ सर, दो और दो सही आ गए, सेम आ गए। अब ये दोनों हमें बताएंगे कि इनका आंसर, इन दोनों के मल्टीप्लाई का आंसर कौन से ऑर्डर का matrix होगा। इन दोनों के मल्टीप्लाई का आंसर जो होगा वो होगा ऑर्डर टू इंटू वन, मतलब इसमें भी हमें सीधा सीधा दो चीजें देखने को मिलेंगी, एक बेटा यहां आएगी और एक बेटा यहां आएगी। क्लियर है? हाँ सर, टू बाई वन का आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं बेटा, ठीक है। So this will be multiplied by this, four to जा एट माइनस का एट, थ्री वन जा थ्री प्लस का थ्री, प्लस करेंगे माइनस का फाइव आ जाएगा, क्या आ जाएगा? माइनस का फाइव। तो बेटा यहां आ जाएगा माइनस का फाइव, ठीक है। यहां मैं इरेज करके ऊपर लिख देता हूं माइनस का फाइव, ठीक है सर, माइनस का फाइव आ गया, ठीक है। फिर बेटा this multiplied by this, minus three into minus two six, two three जा सिक्स, दोनों को ऐड कर देंगे ट्वेल्व आ जाएगा बेटा, क्या आया? ट्वेल्व, तो यहां लिख देंगे ट्वेल्व। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। तो this into this जो आया बेटा अपन यहां लिख लेते हैं, this is five minus five and twelve, क्या आया? माइनस फाइव एंड ट्वेल्व, इसको बंद कर दिया। वन अपॉन इलेवन यहां मल्टीप्लाई में है ही, is equal to bracket sorry matrix X और वाई। अब इसका मल्टीप्लाई कर दो, देखो ये वन अपॉन इलेवन पूरा दोनों से मल्टीप्लाई हो सकता है, तो क्या बन जाएगा ये? ये बन जाएगा बेटा x upon y is equal to, is equal to मेरे प्यारे this into this, देखो माइनस फाइव से मल्टीप्लाई होगा वन अपॉन फाइव तो हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन इलेवन, और वन अपॉन इलेवन ट्वेल्व से मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन इलेवन। लो भैया, है ना, अब बंद कर दो, आंसर आ गया बेटा, x आ गया मेरे प्यारे, डिवाइड क्यों लिख दिया मैंने बेटा, x आ गया minus five upon eleven, y आ गया ट्वेल्व अपॉन इलेवन, y आ गया twelve upon eleven. So these are our answers, ये अपने आंसर्स हैं, ये स्टेप रहेगा पूरा, ठीक है। तो I hope आपको मजा आया होगा। जल्दी से अपन चलेंगे बेटा नेक्स्ट वीडियो सेशन में, जिसमें हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, बहुत सारी चीजें सॉल्व करनी है, एक्सरसाइज भी है, miscellaneous example, miscellaneous exercise, there is, there are lot of things जो हमें अभी सॉल्व करनी है, समझनी है। सेशन को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। इसी के साथ सेशन को एंड करता हूं। This side Zeeshan, your maths mentor. जाने से पहले Magnet Brains के बारे में कुछ बातें जान लो, क्योंकि Magnet Brains से हर वीडियोस में नए बच्चे जुड़ते रहते हैं, तो उनको पता होना जरूरी है कि Magnet Brains प्रोवाइड करता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी कि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम के जितने भी बच्चे हैं वो अपना पूरा सिलेबस, हर एक सब्जेक्ट का पूरा कोर्स हमारे पास Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर आकर पढ़ सकते हैं। सारे videos class wise and subject wise हमने अरेंज करके रखे हैं प्लेलिस्ट फॉर्मेट में, सो that आपको पढ़ाई करने में किसी प्रकार की डिस्टर्बेंस का सामना नहीं करना पड़ेगा। बढ़िया तरीके से विदाउट एनी प्रॉब्लम आप ड-, अ, बढ़िया पढ़ाई कर सकते हो। हिंदी मीडियम के बच्चे भी सुन लें, Magnet Brains Hindi medium YouTube channel हमारा चल रहा है बहुत बढ़िया, जिसमें हम क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ के बच्चों को हिंदी मीडियम की पूरी नॉलेज, पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी एजुकेशन हाई क्वालिटी में फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। उन बच्चों को जो क्लास सिक्स से लेकर twelfth, UP board, MP board, अ, और अपना बिहार बोर्ड, राजस्थान बोर्ड और दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड्स में जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, बढ़िया तरीके से पढ़ाई करने के लिए Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाओ, अपने सारे सब्जेक्ट्स की बढ़िया वाली पढ़ाई करो, क्योंकि वहां पर पूरी तरह से अच्छे से पढ़ाया जा रहा है। अगर नोट्स डाउनलोड करना है आपको क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ सीबी, अ, अपना यूपी बोर्ड और, अ, एम, मतलब ये समझ लो आप क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व हिंदी मीडियम के हैं जो भी सब्जेक्ट्स और इंग्लिश मीडियम के जो भी सब्जेक्ट्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स के एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स हमारे पास पीडीएफ फॉर्मेट में ई नोट्स में अवेलेबल हैं। तो आपको दिख रहा होगा ना e notes, just click on this e notes. कहां पर जाना है आपको, वेबसाइट पर या एप्लीकेशन पर चले जाना। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, जिस भी सब्जेक्ट के नोट्स डाउनलोड करना हो, उसके पीडीएफ डाउनलोड करो और बढ़िया पढ़ाई करो। जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.